इस वीडियो के अंदर दोस्तो आज की टाइम की आप सबसे खतरना कम्यूनिटी रोहिंगा मुस्लिम देखने वाले हो एक तरह से कह सकते हैं कि इनसान के वेस के अंदर ये सब लोग राकसस हैं ये वही रोहिंगा मुस्लिम है जिनोंने म्यान मार के अंदर नजाने कितने ही ध पहन बेटियों के साथ में बलादकार किये जिन्दा लोगों को काटा और वहां से फिर इनके अत्याचार इतने बढ़ गए कि बोध धरम के लोगों ने इनको वहां से खदेडा इनके उपर गोलियां बरसाई और इनको वहां से भागना पड़ा फिर इनोंने बांगला देश और आसपास के जितने भी पडोसी देश थे वहां पर इनोंने सरण ले इस कैम्प के अंदर जब मैं वीडियोग्राफी कर रहा था तो हर कोई आकर मेरे से परमिशन पूछ रहा था कि आपके पास क्या गौवर्मेंट का कोई कार्ड है या पिर गौवर्मेंट की आपके पा तो न जाने मेरे साथ क्या वहां पर अनोनी हो सकते थे तो ऐसी गलती आप लोग बिल्कुल मत करियेगा मुझे तो ज़्यादा मालूम नहीं था तो मैं तो घुस गया इस कैम्प के अंदर और घुसने के बाद मुझे सारी जानकारी पता चली फिर मैंने हिमत की और मैंने का आये हैं तो अब यहां से कुछने कुछ जानकारी जुटा के ही चलते हैं इन रोहिंग्या मुस्लिमों की तादाद इतनी बढ़ रही है कि एक आदमी लगबग 8 से 10 बच्चे पैदा कर रहे हैं इस कैम्प के अंदर यहां पर टोटल जहां तक नजर जाएगी आपको बढ़ाते जा रहे हैं तो इस वीडियो का आप कंटिन्यू देखिए और देखिए इस कैम्प की क्या हाला थे आज के टाइम यहां पर यह इस होस्पिटल का एक इस परकार से रेंप बनाई हुआ है जहां पर जो डिसेबल लोग है जो इस परकार से दिव्यांग जन है उनक पूरा मेटर इसी सी बना हुआ है चोटे चोटे घर इस परकार से हम देखने लग रहे हैं और बढ़ा यह पर यह इस परकार से है तो यह देखिए कितने सुन्दर सुन्दर यहां पर घर बनाई हुए है और इन जोपड़ियों के अंदर यह लोग रहे हैं कम से कम 4-5 किलो म के दाइरे के अंदर ये इस परकार से फैला हुआ है लाइट वगेरा बहुत ज़्यादा है और लगातार बच्चे जो है वो हमारा पीछा ही नहीं छोड़ रहे हैं लगातार इस परकार से तो वही जैसा आप इतियास जानते होंगे और नहीं जानते हों तो गूगल करिएगा यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियो आपको मिल जाएंगे 2017 का वो भेंकर नर्शंगार जब वहां से ये मुस्लिम जो है म्यानमार से यनकी ब्रह्मा से भाग कर आसपास के देशों में इन्होंने सरन ली तो ये इस परकार से लेकिन इनका पॉपिलेशन लगातार बहुत बच्छे नजर आरे वाई 2010 में 2010 चले गा फिर बाद में आएद़ न तो काफी लोग वहां से लोटकर वापस यहां बसने लग रहे हैं काफी इस परकार की विजानकारी मिल रही है तो ये केवल और केवल जो बोध धरम के लोग थे और जो मुस्लिम जो थे उनके बीच में नरसंगार का एक ही कारण था कतल खाना और कुर्बानी बस ये है कि वो धरम जो है वो जानवरों को काटने और खाने के पूरी तरह खिलाब थे मतलब और मुस्लिम जो है वो इद पे वगेरा खुर्बानी वगेरा ये इनका कल्चर है तो वो मुस्लिम के बहुत सारे संस्कृती कल्चर रीती रिवाज से वो बहुत ज़्यादा परेशान थे इसलिए उन्होंने इनका विरोध किया और ये अपने संस्कृती पर अडे रहे इसी बात को लेकर वहाँ पर प्रो जब भागे थे तो नर्शंगार के अंदर जब वापस आसपास पहुंचे तो दो या तीन ही पहुंच पाए जंगलों के अंदर मर गए तो यहां पर पहले क्या था जंगल था जादा पहाड था पूरा ये अभी हम काफी हाइट पे हैं काफी चड़ने में दिक्कत हुई मै एरिये के बहुत ज़्यादा भीतर में आ गया हुँ तो यहां पर और पहले यहां पर यह जो इस परकार से पेड़ देख रहे हो यह बहुत सारे पेड़ और पूरा जंगल था पूरा जंगल था तो पूरा जंगल था तो उसको काट कर यह इस परकार से केंप बनाए बस दि कि थो पोट और चोटे-चोटे बच्च Mississippi का है यह और चोटे-चोटे बच्चे जो है वो अपनी क्ल्चर के इसाफ से लूंगी इस परकार से सारी लूंगी पहने वुए यह लूंहीं नहीं इस परकार से सारी कि यहां आये थे इंदोस्तान गए थे यहीं आये थे तो कब आये थे कितने साल हो गए तो थोड़ा सा उस टाइम का वो मंजर बताओ थोड़ा बहुत आपको याद होगा कि हमारे साथ ये ऐसा कुछ रुआ था तो वो कुछ याद होगा आपको उस टाइम का क्या हुआ थो थोड़ा बताए मुझे लोग चुप इस अक्ता में हमारे पास थी इस मोजूत नहीं होतर ने पर समय मच्बूरता था इसलिए यहां आकर रासता ओंगे रही लाफ बेशिपकर अधनी यह अखला-चला बंड़ बुट किया अच्छ अधिर अधा अधे जंगल में जंगल में घर थीक है और उससे मतर ज़ना ने मार है कि हमारे मालूम जी है तो मतलब यह पूरा उस ताक पूरा याद है घगए दागगेत है जंगल में भागए आ पाट अच्छा तो आपके परिवार में आप यह प्शला है पॉन पूर कौह नहीं ए Cam को आज सकते मालूम नहीं है इस परकार से तो वह एक दुखत घटना हम कह सकते हैं और ममी मुझे हैं आपकी जो वाइफ बगारा सब वाइफ की वाइफ कर सकर हो गया है हुआ और आपकी बच्चे कितना है अपने दो दो लड़के है और लडकिया लड़की लड़की नियुए दोई लड़के हैं उस टाइम जब जंगलों में रहे तो क्या खाते ते जंगलों में रहे तो पानी भी नहीं मिला अच्छा वह बोल मौजूद है अच्छा वोग की वह पेशा पीना पड़ा पीना पड़ा वहां नोगा शुटा-शुटा नोडी है वहां नदियों में से कोई मचली है कोई केकड़ा है आफ कहां ही हम हम इंडिया राजतान इंबाइ चैंस्टिय all goodima come hand you यहां शर्कत शर्कत चsत्थी है चश्रकत की अब यहां की गवर्मेंट आपकी ब्रnte कर रही है बरोबत करें वह आपकी जु अमने बेरिवे करता है जी आपके सब्सक्राइब्म शुलत है हां हाशली यात्रा गूरुजी चैनल से उन्हीं कि मानि महामारे बावाद शर्टार की अनुमति यहां तो यहां वोई देखने रहे क्या प्रोब्लम है क्या समशाइन है क्या है श्याथ डाइक जाए मतलब फोड़ी क्या सुईदा है क्या नहीं है एसा बहुत अच्या लगा आपसे वात मेरे को परमिशन नहीं है मुबेल नंबर का थोड़ा मेरे को परमिशन नहीं है तो कोई दिकत वाली बात नहीं बाकि आपसे अच्छा लगा और उस ताइम की बातें आपने अपनी आखों से देखिए ता आपको याद है मेरे आखे ने जूते का है सब हमारे दिल में मुझू थे और वह मंजर जब याद करते हैं तो एक दम अपने लगते हैं ना एक दिल भराता है दिल गवरा जाता है लेकर बात बहीं नहीं कौ सकता है आज भी डर लगता है हमारे मानी अभी अपने साथ बात के निदमाइं मुझुर हूँ वह हालत को से आपको देखा हाल हमें चाचा जी ने बताया तो यह इस परकार का हाल था यह और मैं आपको दिखाता हूं इस परकार से थोड़ी बारिस भी होने लग रही है गर में भी है यह किस लिए बच्चे के लिए अच्छा चोटे बच्चे होते हैं वो इस टोकरी में रखेंगे लिए अच्छा तो यह देखिए इस परकार की बास से टोकरी बनाई है और चोटे बच्चे जो है वो इसके अंदर सुला देते हैं तो वह आसा नहीं रहती है त तो इसको उपर लटका दे जूला है छोटे बच्चे को यह जूला जूलाते है छोटा बच्चा जो इसके अंदर नीन लेता है यह कितने टका कितने टका लगता इसका मुलते हैं और यह बढ़नेंट गोवर्मन्ट की दर्फ से यह बना-बना के भेशन अच्छा उनका फ्याइब रोजी रोटी चल जाता है जी बांस वहां कहां से लाती गुवर्मेंट देते हैं जंगलों में 49 रघवी के लाते हैं पार इस परकार के जूय है यहां पर बास के अलबा कूई overdose दूसरी नहीं है और यह жकद है यह करने और रखतार हम üst रोडर चल रहे और यह रोड गॉर्मेंट ने बनाई इस प्रकार से इंटो से यह पर तो यह मुहला है पूरा बापस आँए इधर बस की भी सुईदा है बस भी आती है मुस्तफा भाई हमारे साथ जुड़े हैं और मुस्तफा भाई थोड़ा सा खुछ बताना चाहते हैं यहां की कंडिशन और स्टाइम की थोड़ा सा बताएं क्या केना कारे वाद अच्छा सरकारी तरफ से हाँ बिल्कुल वह पास है गुवर्मेंट पूरा तो अनुमतिया से है इसला नाम की नाम की तरफ से है यात्रा गुरुजी कार बिलोगे इदर मिलोगे है तो मैं अब से थोडा देख आप से सीज़ने तरह अब मुस्तफा नाम है ना मुस्तफा नाम है यहाँ शरकार की प्रास होण नहीं तो अपके मुष्किल होने का उमीद है अ मुशकिलाएं जूए मुशकिलाएं विख ओक अपया लोग, टौ्टी अश। साहीं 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 यह पक्लाइब। यहां पर भी देखिए इस परकार से टोकरियां बनाई हुई है बच्चों को सुलाने के लिए कुछ समान वगएरा डालने के लिए यह परकार से बना-बना के विभेस्ते हैं और आगे यह चोराया आगया है और अभी हम अंदर चलते हैं यहां का मैं थोड़ा सा घर आपको दिखाता हूं इस परकार से इना गर बनाया हूँ होता है अंदर गुस्ते ही इस परकार से हम देखेंगा है यह चोटा सा हॉल है यह लग गई आप देखिए यहाँ पर यह कमरा इस परकार से बनाया वाई और एक पार्टिशन करके एक इसके पीछे है थोड़ा सा मैं अंदर आजाओ जूता पेना हुआ है अजया यह इसके आख जब रहे लाए तो यह यहाँ पर इनकी अपर है और इक फैमेली है अच्छा छी लोग है यह भी दिक्त रावदी है तो है तो यह दो श्राव-ट वाली बात नहीं है सामान वगेरा उपर रखांवर टोटल कूरा लम सबस्क्राइब डूर है स्य तो यहां से गवर्मेंट आपको हटा भी सकती है कभी अभी तो कुछ नहीं बोला है लेकिन कभी मालों ऐसा कुछ हो जाए तो हटा भी सकती कि गवर्मेंट की जमीन पर बैठें आगर इदर बहुत हमारी ऐसा है काफी मुश्किल हालात है बहुत बढ़िया और सहरा ने दिया ह और आपके बच्चे कितने हैं चार बच्चे और ऊपर यह पूरी ऐसे बंबू से बना रखा पूरा है और समान रखने के लिए भी उपर इस परकार से स्टेंड बनाई हुए हैं ताकि यह उपर हो जाए और यहां पर बरसात होती है चाता भी रखते हो ना तो यह है और छो यह आपका यह ना तो उस ताइम आप तो अभी हिंदुस्तांज जाए हैं तो यह हैं अच्छा लाइट पूरी सरकार की तरफ से अभी मैं सर के घर के अंदर ही खड़ा हूँ क्या नाम बता है आपने मौमत खारीज सर जो है वो इनके घर में खड़ा हूँ और गर्मी से बेहाल होने लग रहा हो तो आप सोचिए कि इन बच्चों की क्या हाल हो रहे हूंगे लेकिन अभी इनकी यही किश्मत है इनको यही गुजारना पड़ेगा इन्होंने अपनी करम यही लिखा के लाए है वही उपर वाले से और यहां पर इस परकार से पंका है और उपर से यह तरपाल है तो अब उपर से जो धूप गिरने लगरी है हालत एक नंबर भाई साब खराब एक दम है ना खड़ा भी नहीं रहा ज दोस्तो बंगलादेश और म्यानमार के बोर्डर के जश्ट नजदी खड़ा हूं और यहां से यह हालात मैं आपको यात्रगुर्जी चैनल के माध्यम से दिखाने लग रहा हूं